Hi, I am Sushmita Banerjee. तो दोस्तों, कुछ दिनों के बाद KaliPuja और दिवाली आ रही है। So first of all happy Diwali in advance. So Diwali is a festival of spreading light over the darkness. तो आज हमारा टॉपिक है कि हम अपने और दूसरों के ज़िंदगी में रोशनी कैसे लाएं। तो वीडियो को पूरा देखना अगर आप भी रोशनी चाहते हो तो। और दोस्तों, पिछली बार मैंने वीडियो बनाई थी कि आप अपने गोल को कैसे अचीव कर सकते हो। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी तो अब जाके देख सकते हो। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। नंबर वन, बी पॉजिटिव। तो दोस्तों, अगर आप हमेशा पॉजिटिव रहते हो तो अपने आप आपके ज़िंदगी में रोशनी आ जाती है। और अगर आप हर वक्त नेगेटिव रहते हो तो आपके ज़िंदगी में अंधेरा छा जाता है। सो ऑलवेज बी पॉजिटिव, चाहे सिचुएशन कुछ भी हो। Number two, be with the good people. अगर हम बुरे लोगों के साथ रहते हैं तो धीरे-धीरे हम भी उनके जैसा बन जाते हैं और गलत काम करते हैं, गलत बातें करते हैं और अंदर ही अंदर हम उदास रहते हैं। और अगर हम अच्छे लोगों के साथ रहते हैं तो उनसे अच्छा ही सीखते हैं, अच्छे काम करते हैं और खुश रहते हैं। इसलिए हमेशा अच्छे लोगों के साथ रहो और खुश रहो। Number three, follow your dreams. कहा जाता है कि अगर आपको एक दिन के लिए खुश रहना है तो डे आउट कर लो, एक हफ्ते के लिए खुश रहना है तो घूमने चले जाओ, एक महीने के लिए खुश रहना है तो डेट कर लो, एक साल के लिए खुश रहना है तो शादी कर लो। और अगर ज़िंदगी भर के लिए खुश रहना है तो अपने काम से प्यार करो, अपने ड्रीम्स को फॉलो करो। यही एक चीज़ आपको हमेशा खुश रख सकती है। Number four, help others. चाहे आपकी ज़िंदगी कितनी ही बुरी क्यों ना हो, अगर आप कभी भी किसी की हेल्प करते हो तो उनको भी अच्छा लगता है और आपको भी अच्छा लगता है। इसलिए जब भी आपको कोई मौका मिले दूसरों की हेल्प करने के लिए तो इसे हाथ से मत जाने देना और आप अपने कैपेबिलिटीज़ के हिसाब से डोनेट भी कर सकते हो और किसी की ज़िंदगी में रोशनी ला सकते हो।
Number five, do what makes you happy. आपको वो सब कुछ करना चाहिए जिससे आपको खुशी मिलती है, पर ऐसा कुछ मत करो जिससे दूसरों का नुकसान हो। If you are a good soul, you deserve all the happiness. और किसी और की मत सुनो, लोग तो कहेंगे ही, लोगों का काम है कहना। आप बस खुश रहो और दुनिया में रोशनी फैलाते जाओ। तो दोस्तों, इन पांच पॉइंट से आप अपने और दूसरों के ज़िंदगी में रोशनी फैला सकते हो। ज़िंदगी में बहुत अंधेरा है, किसी को तो रोशनी फैलानी होगी। अरे किसी और का इंतज़ार क्या करना, इस बार शुरुआत आपको ही करनी होगी। तो दोस्तों, अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday को, तब तक के लिए good bye and enjoy Diwali.